रोज़ के चावल dal को बनाएँ एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ jeera rice और Chana Dal tadka की रेसिपी। रेसिपी इतनी सिंपल है कि देख के दिल खुश हो जाएगा और जब आप इसे सर्व करेंगे ना तो घर वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इतना टेस्टी और इतना अमेजिंग बनता है ये।
तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
चने के dal का तड़का बनाने के लिए एक कप हम चने की dal ले लेंगे। चने का dal अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसकी जगह मूंग या फिर तुअर की dal भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्पेशली Chana Dal बना रही हूँ। तो चने की dal को हम पानी में एक से डेढ़ घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। जितना ज़्यादा भिगोएँगे dal को पकने में उतना ही कम समय लगेगा और आपका गैस बचेगा। तो यहाँ पे मैंने इसे एक घंटे पहले पानी में भिगो के रखा था। अब हम इसे पानी से अच्छे से धो लेंगे और इसके बाद हम इसे प्रेशर कुकर में डाल देंगे। तो आज मैं आपको तरीका बताती हूँ कि रेस्टोरेंट या ढाबे में dal जो है वो कैसे बनता है। तो यहाँ पे ना dal को उबालते वक्त ही आप इसमें एक टमाटर डाल दें, एक प्याज डाल दें। इसके साथ हम इसमें दो हरी मिर्च डाल देंगे, 10 से 12 छिली हुई लहसुन डाल दे, थोड़ा सा दालचीनी और इसके साथ एक बड़ी इलायची ऐसे क्रश करके डाल दे। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो एक कप dal के लिए मैं यहाँ पे चार कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। Chana Dal को पकने में समय लगता है, इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड करें। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, डेढ़ छोटी चम्मच नमक और दो चम्मच हम इसमें घी डालेंगे। अगर इस तरीके से आपने dal बनाया ना तो dal का टेस्ट जो है वो ढाबे से भी अच्छा आएगा। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पे सात से आठ सीटी आने तक पकने देंगे। Chana Dal को पकने में समय लगता है, लेकिन साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि इसे ओवर कुक नहीं करना है, मतलब dal जो है वो सॉफ्ट भी हो जाए और थोड़े ऐसे दाने भी उसके दिखे, तभी Chana Dal खाने का मज़ा है। सात से आठ सीटी लगते ही गैस को बंद कर दे और प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने दे। जब ये खुद से ठंडा हो जाएगा तब हम इसे सावधानी से खोलेंगे और इसके बाद हम dal को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे dal हमारा अच्छे से पक गया है। आप चाहिए तो ये बड़ी इलायची दालचीनी जो है ना वो यहाँ पे निकाल सकते हैं, क्योंकि खाते वक्त मुंह में नहीं आना चाहिए। देखिए, तो मैं इसे निकाल देती हूँ। और उसके बाद dal को चाहिए तो थोड़ा मैश कर ले और नहीं तो आप इसे ऐसे ही इस्तेमाल करें। dal हमारा अच्छे से पक गया है। ये देखिए, अगर आप इसे पूरा मिक्स करेंगे ना तो ये एकदम मूंग की dal की तरह हलवा जैसा हो जाएगा, तो वैसा हमें नहीं बनाना है। चने की dal की खासियत ये होती है कि dal जो है वो बीच बीच में दिखना चाहिए। तो यहाँ पे ये देखिए dal जो है वो अच्छे से पक गया है। तो हम क्या करते हैं, इसे निकाल के अलग रख देते हैं और इसके बाद ना jeera rice बना लेते हैं। उसके बाद dal fry करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप बासमती चावल लिया है, इसमें हम डाल देंगे पानी। इसे हम अच्छे से धो लेंगे। आप इसमें किसी भी राइस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना चावल को भिगो के रखना नहीं है, बस पानी से धो ले और फटाक से ये राइस बना ले। तो यहाँ पे चावल को हमने धो लिया है। अब हम चलते हैं प्रेशर कुकर की तरफ। तो प्रेशर कुकर में हम क्या करेंगे ना कि दो चम्मच घी गरम करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे दो तेज़पत्ता। इसके साथ हम इसमें एक बड़ी इलायची डाल देंगे और दालचीनी डाल देंगे। जैसे ये सारी चीज़ें गर्म हो जाए एक बड़ा चम्मच जीरा डाल दें और जीरा को अच्छे से पका लें। तो जैसे ही जीरा का कलर ब्राउन हो जाएगा ना तब आप इसमें चाहिए तो थोड़ा सा मटर डालें। मटर से पुलाव बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्रेश या फ्रोज़न जो मटर आपके पास है वो इसमें एक चौथाई कप ऐड करें और इसके बाद हम इसमें ये वॉश किया हुआ राइस डाल देंगे।
तो चावल को हमने भिगो के नहीं रखा था, बस पानी से धो लिया और उसके बाद जैसे ही जीरा वगैरह पक गया इसे तुरंत ही हमने डाल दिया है। थोड़ा सा चावल को ऐसे घी के साथ मिक्स करें और उसके बाद पानी डालें। पानी हमें डेढ़ गुना इस्तेमाल करना है, मतलब जितना आप चावल लें उसका डेढ़ गुना पानी। अगर 1 कप चावल है तो डेढ़ कप पानी ही ऐड करना है। आधी छोटी चम्मच या फिर एक छोटी चम्मच नमक डाल दें और इसे अच्छे से मिला दें। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और हाई फ्लेम पे दो सीटी लगाएंगे। बस आपका पुलाव जो है वो बन के तैयार हो जाएगा। एकदम सिंपल फंडा है, जिस बर्तन से आप चावल लें उसी बर्तन से पानी डेढ़ गुना आपको इस्तेमाल करना है। तो जैसे ही दो सीटी लगेगी प्रेशर कुकर को बंद करेंगे और इसे ठंडा हो जाने देंगे। जब कुकर का सीटी जो है वो खुद से ठंडा हो जाएगा, मतलब गैस पूरा रिलीज़ हो जाए, तब आप इसे खोलें, बीच में नहीं खोलें, नहीं तो राइस आपका कच्चा निकलेगा। तो ये हमारा पुलाव जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए jeera rice या मटर पुलाव कितना परफेक्ट बना है ना। ऐसा लग रहा है क्या कि हमने इसे फटाफट बनाया? नहीं ना। तो आप प्रेशर कुकर में इस तरीके से बना सकते हैं। तो आप इस पुलाव को ऐसे ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, उसके बाद सर्व करें या फिर गर्मा गर्म तुरंत भी सर्व कर सकते हैं। तो पुलाव हमारा बन के तैयार है। अब हम dal को तड़का लगाते हैं। तो उसके लिए पहले dal fry करेंगे। तो यहाँ पे एक पैन में चार चम्मच तेल गर्म करें। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें क्या करेंगे ना, इसके साथ थोड़ा सा घी भी डाल देंगे ताकि टेस्ट और भी अच्छा है। दो सूखे लाल मिर्च डाल दें, दो तेज़पत्ता डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हींग डाल दें और इसके साथ एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। इन सबको अच्छे से पका लें। इसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे या फिर घिसा हुआ अदरक और लहसुन। मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन को ग्रेट कर लिया है, आप चाहे तो बारीक काटें या फिर रेडीमेड पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। एक चौथाई कप हम बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को दो से तीन मिनट तक ऐसे मीडियम फ्लेम पे भून लें। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें डालेंगे टमाटर। अब आप बोलेंगे कि dal में भी हमने टमाटर डाला उबालते वक्त, यहाँ भी टमाटर दो बार क्यों? आप एक बार ट्राई कीजिए इस मेथड से, दोनों का फ्लेवर अलग आता है और बहुत ही अमेजिंग आता है। तो यहाँ पे हमें टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है। जैसे ही टमाटर पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर और गरम मसाला। तो आधी छोटी चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाला है। इसे अच्छे से भून लें और उसके बाद हम इसमें ये dal डाल देंगे। तो यहाँ पे ये पूरा dal डाल दें। dal डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता की क्वांटिटी ज़्यादा रखें, फ्रेश धनिया पत्ता इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है। तो यहाँ पे धनिया पत्ता डाल दिया मैंने। अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे और एक से डेढ़ मिनट तक उबलने के लिए छोड़ देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि dal हमने पहले से पकाया है और प्याज टमाटर को हमने भून के रखा है। तो यहाँ पे इसे पकने दें और दूसरे साइड हम तड़का तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए दो चम्मच घी गरम करें। घी में हम डाल देंगे बारीक कटी हुई ऐसे लंबाई में लहसुन और लहसुन को ब्राउन होने देंगे। और इसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे ही dal जो है वैसे मिक्स हो जाएगा हम इसमें ये तड़का डाल देंगे। चना का ये जो dal tadka है वो ऐसे थिक ही अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपको पतली dal पसंद है तो आप इसमें गर्म पानी डाल के आप इसे डाइल्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पे तड़के में हम थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे ताकि इसका कलर अच्छा है और उसके बाद इसे dal के ऊपर डाल दें।
तो लग रहा है ना एकदम ढाबा जैसा, ये देखिए। तो यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और इसे मिला के सर्व कर लेंगे। तो हमने पहले से मटर पुलाव बना के रखा है। अब हम क्या करेंगे, चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो मटर पुलाव के साथ ये Chana Dal का जो तड़का है वो बहुत ही ज़बरदस्त जाता है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये राइस रख दिया मैंने, है ना एकदम खिले खिले परफेक्ट राइस। अब हम इसके साथ सर्व कर देंगे ये दाल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दाल का कलर और टेक्सचर कितना बढ़िया है। तो जब आप jeera rice या मटर पुलाव के साथ ये तड़के वाली चने की दाल खाएंगे ना तो आपका मन खुश हो जाएगा। बहुत ही अमेजिंग कॉम्बो है और इसके साथ और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, कोई भी सब्ज़ी नहीं चाहिए। बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। ये देखिए दिखने में भी कितना मज़ेदार लग रहा है ना। तो यहाँ पे ये दाल मैंने सर्व कर दिया है। आप चाहिए तो दाल को सर्व करने से पहले ना थोड़ा सा इसके ऊपर घी डाल दें तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा ये। और सर्व करने से पहले थोड़े से प्याज के स्लाइसेस रख दें ताकि ये जो कॉम्बो है वो कंप्लीट लगे। तो देखा आपने, घर की चीज़ों से और बहुत ही सिंपल तरीके से हमने एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पुलाव और ये Chana Dal tadka बनाया। तो आप भी इस कॉम्बो को ज़रूर बनाएं, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।